आगे बढ़ने से पहले अगर आप इस चैनल पर नए हैं, चैनल सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएँ। वीडियो पसंद आने पर लाइक ज़रूर करें और शेयर करें। गूगल प्ले से आपको वोटर हेल्पलाइन ऐप डाउनलोड करना है और ओटीपी के माध्यम से आपको रजिस्टर करवाना है। इस तरीके का दिखेगा आपको वोटर हेल्पलाइन ऐप, आपको क्लिक करना है। ऐसा दिखेगा आपको पहला पेज, आपको यहाँ पर क्लिक करना है। अब आपको लॉगिन पे क्लिक करना है। रजिस्टर करते समय जो आपने मोबाइल नंबर दिया था उसकी एंट्री करनी है और सेंड ओटीपी पे क्लिक करना है। अगर आपको पासवर्ड याद नहीं है, आपको फॉरगेट पासवर्ड पर क्लिक करना है। मोबाइल नंबर एंटर करना है और सेंड ओटीपी पे क्लिक करना है। प्राप्त ओटीपी की आपको यहाँ पर एंट्री करनी है। पासवर्ड आपको क्रिएट करना है और पुनः उसी पासवर्ड की एंट्री करनी है। ध्यान रहे, पासवर्ड बनाते समय इन सभी बातों का। अब आपको सबमिट पे क्लिक करना है। स्क्रीन पर मैसेज दिखाई देगा पासवर्ड चेंज सक्सेसफुली। आपको ओके पे क्लिक करना है और कुछ देर बाद अपने आप लॉगिन पेज दिखाई देगा। रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर की एंट्री करनी है और ओटीपी पे क्लिक करना है। ओटीपी की एंट्री करनी है और जो आपने पासवर्ड सेट किया है उस पासवर्ड की एंट्री करनी है और लॉगिन नाउ पे क्लिक करना है। और हम एंटर कर चुके हैं ऐप के अंदर। आपको ऑप्शन दिखाई देगा नीचे की तरफ एक्सप्लोर, आपको एक्सप्लोर पे क्लिक करना है। दिखाई देगी आपको सभी फॉर्म्स की सूची। फॉर्म नंबर आठ करेक्शन ऑफ एंट्रीज, आपको फॉर्म आठ पर क्लिक करना है। अब आपको लेट स्टार्ट पे क्लिक करना है। Do you already have voter ID? इस वीडियो में हम जानकारी के आधार पर हमारी एंट्री सही करने का प्रयास करेंगे। आपको नो पर सेलेक्ट करना है और कुछ सेलेक्ट करने के बाद ऐसा दिखेगा, I don't have voter ID number. चुनने के बाद आपको नेक्स्ट पे क्लिक करना है। जिस भी व्यक्ति की हम एंट्रीज करेक्ट करना चाहते हैं उसका नाम लिखना है, पेरेंट्स या स्पाउस का नाम लिखना है, रिलेटिव का नाम लिखना है, आपको जेंडर सेलेक्ट करना है और एज सेलेक्ट करना है। उसके बाद नीचे मूव करना है। क्लिक करने पर आपको राज्यों की सूची दिखाई देगी। वोटर जिस राज्य का है वो राज्य सेलेक्ट करना है। इसी तरीके से आपको जिला सेलेक्ट करना है और विधानसभा क्षेत्र सेलेक्ट करना है। सभी जानकारी भरने के बाद आपको फेच डिटेल्स पर क्लिक करना है और आपके द्वारा दी गई जानकारी के आधार पर अगर आपका नाम वोटर लिस्ट में है तो आपको मैसेज दिखाई देगा, we have found this record for your enter voter ID. हमारे पास आपकी जानकारी मिल चुकी है। आपको प्रोसीड पर क्लिक करना है और ये रही वोटर की जानकारी, नेम, एज, जेंडर और बाकी सभी जानकारी आप वोटर की प्राप्त कर सकते हैं। आपको अब नेक्स्ट पे क्लिक करना है।
यहाँ पर आपको नाम दिखाई देगा। हमें कुछ एंट्रीज करनी है। आपको अब नीचे मूव करना है। आधार की एंट्री करनी है, मोबाइल नंबर की एंट्री करनी है। अगर वोटर के पास मोबाइल नहीं है तो रिलेटिव का मोबाइल नंबर भी दे सकता है। इसी तरीके से आपको ईमेल आईडी की भी एंट्री करनी है। ये सभी एंट्री करने के पश्चात आपको नेक्स्ट पे क्लिक करना है। आपको कारण चुनना है कि आप फॉर्म एट क्यों भरना चाहते हैं। दूसरे स्थान पर दिए गए correction of entries in existing electoral roll, आपको यहाँ पर क्लिक करना है, इसका चयन करना है और चयन करने के बाद नेक्स्ट पे क्लिक करना है। वोटर की किस जानकारी में आप सुधार चाहते हैं, यहाँ पर आपको सूची दिखाई देगी। इनमें से आपको यहाँ पर टिक करना है या चयन करना है, बाकी के लिए आपको नीचे मूव करना है। और इसी तरीके से आप इन सभी में भी सुधार के लिए चयन कर सकते हैं। चयन करने के बाद आपको नेक्स्ट पे क्लिक करना है। यहाँ पर एप्लीकेंट का नाम लिखना है और क्षेत्रीय भाषा में आपको नाम दिखाई देगा। इसी तरीके से आपको लास्ट नेम लिखना है और क्षेत्रीय भाषा का लास्ट नेम आपको दिखाई देगा। आपको अब नीचे मूव करना है। बारी आती है फोटो अपलोड करने की। फोटो अपलोड करने के लिए आपको यहाँ पर क्लिक करना है और आपको मैसेज दिखाई देगा कैमरा या गैलरी आप कहाँ से फोटो अपलोड करना चाहते हैं। आप अपने सुविधा अनुसार अपलोड कर सकते हैं। डेट ऑफ बर्थ में चेंज के लिए आपको यहाँ पर क्लिक करना है। आपको कैलेंडर दिखाई देगा। यहाँ पर क्लिक कर और यहाँ पर क्लिक कर आप साल आगे पीछे कर सकते हैं और अपनी सुविधा अनुसार डेट चयन कर सकते हैं। डेट चयन करने के लिए आपको ओके पे क्लिक करना है। जन्म तारीख के सपोर्ट में आपको डॉक्यूमेंट चयन करना है। ये रही डॉक्यूमेंट की सूची। इनमें से जो भी डॉक्यूमेंट आपके पास अवेलेबल है आपको इनमें से चयन करना है और नीचे मूव करना है। चयन किए गए दस्तावेज का नाम आपको यहाँ दिखाई देगा। आपको अपलोड पर क्लिक करना है और दस्तावेज को अपलोड करना है। आप द्वारा अपलोड की गई फोटो यहाँ पर दिखाई देगी और बड़ी के रूप में देखने के लिए आपको प्रीव्यू पे क्लिक करना है और आश्वस्त हो सकते हैं। अब आपको नेक्स्ट पे क्लिक करना है। दिखाई देगा आपको फॉर्म एट प्रीव्यू। आपने जो फॉर्म एट भरा है वो सभी जानकारी आपको यहाँ पर दिखाई देगी। बाकी जानकारी के लिए आपको नीचे मूव करना है और ये रही बाकी जानकारी। आप द्वारा अपलोड किए गए दस्तावेज आधार, आधार की फोटो दिखाई देगी। और उसी तरीके से अगर आपने नाम चेंज किया है तो यहाँ पर भी आप नाम चेंज कर सकते हैं और डॉक्यूमेंट आपको यहाँ पर दिखाई देगा। आश्वस्त होने के बाद ये सभी जानकारी देखने के बाद आपको कंफर्म पे क्लिक करना है। अब आपको दिखाई देगा डिक्लेरेशन मतलब घोषणा वाला पेज। यहाँ रहेगा आपका नाम, जिस स्थान से आप भर रहे हैं एप्लीकेशन उसकी एंट्री करनी है और डन पे क्लिक करना है। और डन पर क्लिक करते ही आपको मैसेज दिखाई देगा your application has been submitted, आपकी एप्लीकेशन सबमिट हो चुकी है। ये रहा आपका रेफरेंस आईडी, आप इसे नोट करके रखें, स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। अब आपको ओके पे क्लिक करना है। एप्लीकेशन का स्टेटस चेक करने के लिए आपको पुनः लॉगिन के पहले पेज पे आना है और एक्सप्लोर पे क्लिक करना है।
आपको ऑप्शन दिखाई देगा स्टेटस ऑफ़ एप्लीकेशन, आपको यहाँ पर क्लिक करना है। एप्लीकेशन की रेफरेंस आईडी एंट्री करनी है और अब जिस राज्य से हैं यहाँ पर आपको क्लिक करना है, उस सूची में से आपको राज्य सेलेक्ट करना है। दोनों भरने के बाद आपको ट्रैक स्टेटस पर क्लिक करना है। यह रिज़ल्ट आपके सामने, आप द्वारा फॉर्म एट भरा गया है और आपकी एप्लीकेशन सबमिट हो चुकी है। हरे का मतलब वो काम हो चुका है। तो दोस्तों इस तरीके से आप अपना करेक्शन के लिए फॉर्म एट अप्लाई कर सकते हैं। उम्मीद है जानकारी पसंद। चैनल सब्सक्राइब करें, बेल आइकन ज़रूर दबाएँ, वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करें। सुरक्षित रहें। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।